नमस्कार, होम होम चैनल में आपका स्वागत है और आज मैं बनाऊंगी क्रिस्पी एंड सॉफ्ट स्नैक्स जो कि बाहर से क्रिस्पी होंगे और अंदर से एकदम सॉफ्ट। तो शुरू करते हैं आज का video. ये मेरे दोपहर के बचे हुए चावल हैं, तो इन्हीं का मैं स्नैक्स बनाऊंगी। इसमें मैंने ये दो बड़ी चम्मच बेसन डाला है, ये नमक डाला है आधी छोटी चम्मच, ये धनिया पाउडर है एक छोटी चम्मच और ये अदरक है एक इंच कटा हुआ और ये हरी मिर्ची दो तीन बारीक कटी हुई। नमक मैंने कम ही डाला है क्योंकि मैं चावल बनाते समय चावल में नमक डालती हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। और एक बड़ी चम्मच मैंने डाला है इसमें ऑयल, ये रिफाइंड ऑयल है। इसे थोड़े से सॉफ्ट और हो जाएंगे हमारे स्नैक्स। अब इसे अच्छे से मिला लेते हैं एकदम बढ़िया तरह से। अब हाथ पर लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल और अब हम स्नैक्स को शेप देते हैं। ये मैंने लड्डू वाली शेप दी है, आप अपने हिसाब से कोई भी शेप दे सकते हैं, ट्रायंगल, सिलेंडर, कोई सी भी। अब हम करेंगे इन्हें fry. Medium to low flame पर फ्राई करना है। शुरुआत में थोड़ा धीरे धीरे ही पलटना है। और थोड़ा सा जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इन्हें आराम से पलट सकते हैं। फिर देखिए गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। ये रेसिपी एक बार आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं चावल के स्नैक्स। ये फ्राई हो चुके हैं, अब इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। ऐसे ही सारे स्नैक्स को हम बना लेंगे। सारे स्नैक्स बनकर रेडी हो गए हैं, बहुत ही अच्छे बने हैं। आप इन्हें सॉस के साथ, हरी चटनी के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। और देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं, ज़रा सा दबाने पर ही बहुत अच्छे से टूट रहे हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट हैं। video अच्छा लगे तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye, take care.